प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। कल आपका जीव विज्ञान का पे, पेपर है, तो सभी दोस्त जितने भी कक्षा 11वीं में हैं सभी स्टूडेंट जल्दी से जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पर जीव विज्ञान के वे प्रश्न बताए जा रहे हैं जो कल के पेपर में आपको देखने को मिलेंगे। जल्दी से देख लीजिए, नहीं तो पेपर देने के बाद कहोगे कि सारा पेपर क्या गया है, बाहर गया है। उससे पहले तो यहाँ पर जीव विज्ञान का पेपर दोस्तों यहाँ पर आपको ये बताया जा रहा है। यदि आपने ऐसे इन प्रश्नों को पढ़े हैं पहले तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए तो बिना देर के हम स्टार्ट करते हैं। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि आगे इसी प्रकार आपको वीडियो मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर पहला आप देखेंगे, सही विकल्प के रूप में साइनोबैक्टीरिया को निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है? तो देखिए यहाँ पर साइनोबैक्टीरिया जो है इसको रखा गया है मोनेरा, मोनेरा के अंतर्गत इसे वर्गीकृत किया गया है। अगला क्वेश्चन है, मिजोग्लिया बनी होती है, मिजोग्लिनिया बनी होती है, तो ये जो बनी होती है दोस्तों आकाशी जेली से, आकाशी जेली से ये बनी हुई होती है। अगला क्वेश्चन है, ग्रंथ ग्रंथिमय ग्रंथिमय जड़ें हो पाई जाती है, जो ग्रंथिमय जड़ें पाई जाती है किसमें पाई जाती है? तो ये पाई जाती है लेग्यूमिनोसी में, लेग्यूमिनोसी में ग्रंथि में जड़ें पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, शीर्षस्थ शीर्षस्थ ऊतक के डर्मेटोजन का प्रमुख कार्य है। तो देखिए यहाँ शीर्षस्थ ऊतक के डर्मेटोजन का प्रमुख कार्य जो होता है वो होता है बाह्य त्वचा का निर्माण करना। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप देखेंगे कि बाह्य त्वचा का निर्माण करना उसका काम होता है। तो यहाँ पर आप अगला क्वेश्चन देखेंगे, तुलसी में पुष्प क्रम पाया जाता है। तुलसी में जो पुष्प क्रम पाया जाता है वो पाया जाता है दोस्तों कूट चक्र में, कूट चक्र में तुलसी में पुष्प क्रम पाया जाता है। जिन दोस्तों ने कक्षा 11वीं वाले जीव विज्ञान का पेपर देने वाले दोस्तों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं करा है, शेयर ज़रूर करिएगा अपने सभी दोस्तों को। साथ ही जितने भी दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आगे भी अन्य सब्जेक्ट के वीडियो आपको मिलते रहेंगे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे अगला क्वेश्चन है आपका, क्वांटासोम पाए जाते हैं, तो ये क्वांटासोम जो है दोस्तों वो किस में पाए जाते हैं? इसका राइट आंसर होगा आपका माइट्रो माइटोकॉन्ड्रिया में क्वांटासोम पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, शीत निष्क्रियता के समय मेढक श्वसन करता है। देखिए शीत निष्क्रियता के समय जो मेढक होता है वो श्वसन मतलब सांस लेता है, वो लेता है मुख गुहा द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, रिक्त स्थान यहाँ पर देखेंगे, रिक्त स्थान सभी देख लीजिए। केम, केम चक्र पौधों का विशिष्ट लक्षण है। C M C A M चक्र पौधों का विशिष्ट लक्षण है, तो इस खाली स्थान में लिख दीजिएगा मांसलोब्धि, ठीक है, मांसलोब्धित आपका राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर लिखा है। अगला क्वेश्चन, शरीर से उत्सर्जी पदार्थों को कृत्रिम रूप से बाहर करना कहलाता है, तो ये कहलाता है दोस्तों हीमोडायलिसिस, हीमोडायलिसिस कहलाता है। परिपक्व अंडाशय को कहते हैं, तो परिपक्व अंडाशय को फल कहते हैं। को प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं, तो राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से मिलकर यौगिक बनाता है, तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है। फेफड़ों में ऑक्सीकृत रक्त हृदय के बाएं आलिंद में द्वारा पहुंचाया जाता है, तो इसमें आपका राइट आंसर होगा पल्मोनरी शिरा के द्वारा। अगला है, सिंगाड़े के कंटक के रूपांतरक है, तो इसका आंसर होगा बाह्य दलों के। आगे बढ़ जाइएगा, एक शब्द एक वाक्य में उत्तर यहाँ पर आपको देना है, ठीक है। वे तंत्रिकाएं क्या कहलाती है जो संवेदी या चालक दोनों का कार्य करती है, तो उसे कहते हैं हम मिश्रित तंत्रिका। ब्रायोफाइटा में पोषण के आधार पर युग्म युग्म कोदवी कैसा होता है, तो ये स्वपोषी होता है, यहाँ आंसर लिखा है, देख सकते हैं। कैम्बियम की उपस्थिति वाले संवहन पुल को क्या कहते हैं, तो खुला संवहन पुल उसे कहते हैं। क्लोरोफिल में कौन सी धातु उपस्थित होती है, मैग्नीशियम। क्रेब्स चक्र में एटीपी के कितने अणु उत्पन्न होते हैं, तो उसमें होते हैं दोस्तों तीस एटीपी। अगला क्वेश्चन है, यूरिया का निर्माण यकृत के किस रासायनिक चक्र द्वारा होता है, तो ये होता है दोस्तों ऑर्निथिन, ऑर्निथिन चक्र द्वारा, ठीक है, ऑर्निथिन चक्र के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आर्थ्रोपोडा पोडा के रुधिर रंग का हल्का नीला किसके कारण होता है? तो हीमोसाइलिन के कारण ये होता है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, स्क्रीन पर नज़र आएगा अभी आपको। ये आपकी जोड़ी यहाँ पर है रेनवियर के नोड, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा जोड़ी आपको बता दे, तो जोड़ी नंबर यहाँ पर देख लीजिए, ये रही आपकी जोड़ी नंबर, ताकि आपका समय बच जाएगा। स्क्रीनशॉट ले लेना, अभी वीडियो को थोड़ा पॉज करके पीछे कर लेना थोड़ा सा। ये क्वेश्चन देख लीजिए जो कल के पेपर में आपको देखने को मिलेंगे। पुष्प सूत्र से आप क्या समझते हैं? प्रकंद, घनकंद एवं शल्ककंद की तुलना कीजिए। कठोर तथा मृदु काष्ठ से क्या तात्पर्य है? तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं इन क्वेश्चनों को जो कल के पेपर में आपको देखने को मिलेंगे। सभी जितने भी ऐसे दोस्त हैं जिन्होंने इन प्रश्नों को कंप्लीट नहीं करा है, जल्दी से कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि ये प्रश्न आपको कल के पेपर में देखने को मिलने वाले हैं। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, सूत्री विभाजन को सम विभाजन क्यों कहते हैं? ये क्वेश्चन नंबर तेरह भी आप देख सकते हैं, चौदह देख सकते हैं, अथवा में भी आपको देखने को मिल रहा है। हृदय की कड़ी काट का नामांकित चित्र बनाइए, मनुष्य के नेप्रान नामांकित चित्र बनाइए, नेप्रान का, ठीक है, नेप्रान का चित्र बनाना है। ये सभी देख सकते हैं। क्वेश्चन सत्रह, क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। तो इन क्वेश्चनों को कंप्लीट कर लीजिएगा। अभी आप लोगों के पास थोड़ा समय बचा हुआ है, तो जल्दी से अगर इन प्रश्नों को अभी कंप्लीट नहीं करा है तो इनको पढ़ लीजिएगा। ये आपको देखने को मिलने वाले हैं तेरह अक्टूबर के पेपर में। trimasik Pariksha जो आपकी चल रही है, आप सभी की बहुत अच्छी तैयारी चल रही होगी, तो आप सभी दोस्त इन प्रश्नों को एक बार और रिवीजन करके ज़रूर जाइएगा। अपने सभी दोस्तों को अगर अभी तक वीडियो को शेयर नहीं करा हो तो एक बार शेयर जरूर करिएगा। साथ ही चैनल पर पहली बार विजिट किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।